Hello everyone, welcome to UGC NET Gyan computer science. आज हमारा डे 26 है for the crash course of HTET PGT computer science. इससे पहले हम डे 1 से डे 25 तक की क्लासेस कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप में से किसी स्टूडेंट ने इनमें से कोई भी क्लास मिस की है तो वो इन क्लासेस को ज़रूर देख ले, क्योंकि अभी लास्ट के टाइम पे सिर्फ रिवीजन ही करना बेटर ऑप्शन होता है और इनमें हमने ज़्यादा डिटेल में कुछ नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ हमने रिवाइज की फॉर्म में किया है। जो भी कंटेंट किया है वो हमने एक रिविज़न की फॉर्म में किया है। तो इसके अंदर हमने कुछ एमसीक्यूज़ किए हैं, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किए हैं और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स किए हैं और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स किए हैं जो कि HTET exam के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। आपको प्लेलिस्ट सर्च करनी है HTET PGT computer science के नाम से, HTET PGT computer science के नाम से। इस प्लेलिस्ट के अंदर 25 क्लासेस अपलोड हो चुकी हैं, आज हमारी 26 क्लास है, ठीक है। और अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट न्यू है और उसने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please channel को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स के डाउट होते हैं कि मैम नोटिफिकेशन नहीं आती, तो आपको उसके लिए बेल आइकन प्रेस करना होता है। उसके साथ ही अगर हम बात करें, आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है ugcnetgyan, ugcnetgyan computer science, तो आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। वहां पे आप अपना कोई भी मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं रिगार्डिंग सब्जेक्ट हो या फिर कॉमन सब्जेक्ट हो, ठीक है। और उसके अंदर आप डिस्कशन ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसके अंदर आप अपनी क्वेरी सेंड कर सकते हैं। ugcnetgyan computerscience, यहाँ पे सबसे पहले नोटिफिकेशन यहीं पे मिलती है आपको, और अगर आपको अपनी कोई क्वेरी सेंड करनी है तो आप डिस्कशन ग्रुप के अंदर सेंड कर सकते हैं। पहले उसको ज्वाइन कीजिए, then उसके अंदर आप अपना मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। तो आज का हमारा जो डे 26 है इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कुछ एमसीक्यूज और कंसेप्ट्स। तो ये क्लास हमारी बेसिकली होगी कंप्यूटर नेटवर्किंग से रिगार्डिंग। किस पे? कंप्यूटर नेटवर्किंग से रिगार्डिंग। जो जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट हैं कंप्यूटर नेटवर्किंग के, मैंने वो कंप्लीट कराने की कोशिश की है। कुछ एमसीक्यूज भी रखे हैं ताकि आपको आइडिया मिले कि किस टाइप से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और रही बात लाइव सेशन की, तो स्टूडेंट्स बार-बार मैसेज करते हैं कि मैम लाइव क्यों नहीं ले रहे। तो अभी जो लास्ट के टाइम है ना, इस टाइम पे आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें कम टाइम में, तो वो कैसे पॉसिबल होगा कि आप रिकॉर्डेड सेशन देखो, क्योंकि रिकॉर्डेड सेशन को आप जब अगर लाइव आते हैं तो पूरा 1 आवर चला जाता है। रिकॉर्डेड सेशन कम टाइम का रहता है और उसमें भी ऑलमोस्ट कंटेंट कवर कराया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कवर होता है कम टाइम में। तो मेरी भी यही पॉसिबिलिटी होती है कि मैं आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कराऊं इन क-, कम टाइम पीरियड में, ठीक है। तो इसीलिए मैं लाइव क्लासेस नहीं ले रही। बेसिक जो लाइव क्लास ना लेने का मोटो है वो यही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कर सको, क्योंकि ये जो लास्ट टाइम है यहाँ पे आपको सिर्फ रिवीजन की नीड है और जो रिकॉर्डेड सेशन होगा उसको आप जल्दी से देख सकते हैं, उसकी स्पीड इंक्रीज करके 1.5 पे देख सकते हैं, 1.75 पे या फिर 2x की स्पीड में आप जल्दी से देख सकते हैं। तो इसीलिए लाइव क्लासेस हम नहीं ले रहे हैं। अगर आप फिर भी बोलोगे तो मैं एक कोई भी लाइव सेशन रख लूँगी, उसमें आप सबकी क्वेरीज हो जाएंगी, ठीक है। लेकिन आज की क्लास भी हमारी रिकॉर्डेड सेशन ही रहेगी, डे 26। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। आफ्टर एंडिंग ऑफ क्लास आप क्वेश्चंस के आंसर ज़रूर बताएं कि कितने क्वेश्चंस आपके ठीक मिले हैं और किसी कंसेप्ट्स में अगर डाउट है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और अपना वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दें कि आपको क्लास कैसी लगी है। फर्स्ट क्वेश्चन है, in a dash topology if there are n devices in a network, अगर हमारे नेटवर्क में एन डिवाइसेस हैं, each device has n minus one port for cable, तो केबल के लिए हर एक डिवाइस एन माइनस वन पोर्ट है, ठीक है। तो वो कौन सी टोपोलॉजी में होता है? एन डिवाइसेस हों और उनके लिए एन माइनस वन पोर्ट हो, तो वो कौन सी टोपोलॉजी में होता है? वो हमारा बेसिकली कंसेप्ट होता है मैश टोपोलॉजी में। तो मैश टोपोलॉजी का बेसिकली स्ट्रक्चर क्या होता है? मैश टोपोलॉजी फुल्ली कनेक्टेड होती है, जितने भी डिवाइसेस होंगे वो एक दूसरे से फुल्ली कनेक्टेड होंगे। तो सपोज यहाँ पे अगर फोर डिवाइसेस हैं तो ये एक दूसरे से फुल्ली कनेक्टेड होंगे। वन जो होगा वो टू से भी कनेक्टेड होगा, थ्री से भी, फोर से भी। टू होगा वन से भी कनेक्टेड होगा, थ्री से भी होगा, फोर से भी होगा। थ्री वन से, टू से, फोर से, फोर वन से, टू से, थ्री से। तो यानी कि यहाँ पे फुल्ली कनेक्शन होता है। तो इसलिए अगर सपोज यहाँ पे फोर डिवाइस थे तो एन की वैल्यू है फोर, तो हर एक डिवाइस के लिए, एक डिवाइस के लिए कितने कनेक्शन हैं, कितने पोर्ट हैं, वन टू थ्री। तो n minus one ports are available for each device. तो ये किसमें पॉसिबल होगा? मैश टोपोलॉजी में। अगर हम बात करें स्टार टोपोलॉजी की, तो स्टार टोपोलॉजी के अंदर का कंसेप्ट कुछ इस टाइप से होता है, like a form of star. यहाँ पे एक सेंटर में हब होता है जो कि सभी डिवाइसेस से कनेक्ट होता है। किससे? सभी डिवाइसेस से कनेक्ट होता है। और इसके अंदर जो लिंक होंगे वो हर एक डिवाइस के लिए सिर्फ एक ही होगा, वो लिंक अटैच होगा हब से। तो ये कंसेप्ट होता है स्टार टोपोलॉजी में। अगर हम बात करें बस टोपोलॉजी की, तो बस टोपोलॉजी के अंदर एक मेन केबल होती है जो सभी डिवाइसेस से कनेक्ट होती है। Suppose device one, device two, device three and device four. तो ये हमारी होती है बस टोपोलॉजी का स्ट्रक्चर। इसके अंदर एक मेन केबल होती है और हर एक डिवाइस मेन इससे मेन केबल से कनेक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हर एक डिवाइस, तो यहाँ पे टोटल पोर्ट अगर पूछा जाए तो एन प्लस वन होते हैं। एन तो इन जितने भी डिवाइस हैं उनके लिए और एक हमारा मेन केबल के लिए। ये क्या होता है? मेन केबल।
तो ये स्ट्रक्चर होता है बस टोपोलॉजी के लिए। अगर हम बात करें रिंग टोपोलॉजी की, तो रिंग टोपोलॉजी हर एक डिवाइस आपस में कनेक्टेड होता है, किस फॉर्म में होता है, अपने कॉन्सिक्वेंस, कंसेक्यूटिव डिवाइस से, वन टू थ्री फोर। तो हर एक डिवाइस के लिए कितने कनेक्शन होंगे, टू, वो अपने कंसेक्यूटिव डिवाइसेस से कनेक्शन होगा। ठीक है, तो ये हमारा फॉर्मेट होता है रिंग टोपोलॉजी में। आई होप टोपोलॉजी का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, repeater operate in which layer of OSI model. तो रिपीटर जो हैं वो किस लेयर पे ऑपरेट करते हैं, एप्लीकेशन, प्रेजेंटेशन, फिजिकल, ट्रांसपोर्ट। तो इनमें से जो राइट आंसर है वो होगा फिजिकल लेयर। तो जो रिपीटर हैं वो हमारे बेसिकली कौन सी लेयर पे लाई करते हैं, फिजिकल लेयर पे। ठीक है, ये बात याद रखनी है, रिपीटर ऑपरेट करते हैं फिजिकल लेयर। देन नेक्स्ट अगर हम बात करें राउटर की, router operate in which layer of OSI. तो राउटर कौन सी लेयर पे होते हैं, physical, data link, network, transport. तो जो राउटर होते हैं वो हमारे होते हैं नेटवर्क लेयर पे। किस लेयर पे, नेटवर्क लेयर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें S M T P, F T P, D N S, ये सभी क्या हैं, ये सभी हैं protocols. S M T P, F T P, D N S। सबसे पहला तो इनकी फुल फॉर्म क्या है, S M T P means simple mail transfer protocol, simple mail transfer protocol. FTP की अगर हम बात करें तो file transfer protocol, file transfer protocol. DNS की अगर हम बात करें तो domain name system, domain name system. तो ये सभी क्या हैं, प्रोटोकॉल्स हैं। क्या हैं, प्रोटोकॉल्स हैं। तो ये प्रोटोकॉल किस लेयर पे होते हैं, are applications of dash layer. तो ये किस एप्लीकेशन के प्रोटोकॉल हैं, data link, network, transport, application. तो ये सारे हैं एप्लीकेशन लेयर के प्रोटोकॉल। तो आपको पता क्या होना चाहिए, सारे के सारे प्रोटोकॉल्स का पता होना चाहिए, कौन सा प्रोटोकॉल किस लेयर पे लाई करता है। ठीक है, वो भी हम अभी डिस्कस करेंगे बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, IP address can be written in, तो आईपी एड्रेस किस फॉर्म में होता है, floating point, decimal, dotted decimal, hexadecimal. तो जो आईपी एड्रेस है वो किस फॉर्म में लिखा होता है, dotted decimal notation, dotted decimal notation, like this one, ten, two fifty five, two fifty five, two fifty five, इस फॉर्म में होता है। तो इस फॉर्म को हम क्या बोलते हैं, डॉटेड डेसिमल नोटेशन।
आई होप सारे के सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। कितने क्वेश्चंस ठीक मिले हैं आपके वो फीडबैक में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंसेप्ट से रिगार्डिंग। तो सबसे पहला कंसेप्ट डिस्कस करेंगे हम OSI मॉडल का, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक क्वेश्चन आपका होना है। तो एक क्वेश्चन को मैंने एक ही स्लाइड में कवर करने की कोशिश की है कि सारी की सारी लेयर्स को हम एक ही स्लाइड में डिस्कस कर लें, ताकि आपको आइडिया भी पता चल जाए और हमारा टाइम भी कम कंज्यूम हो। तो सबसे पहली होती है फिजिकल लेयर, देन नेक्स्ट होती है data link layer, third network layer, transport layer, session layer, presentation layer और एप्लीकेशन लेयर। सबसे पहला क्वेश्चन नंबर ऑफ लेयर, कितनी लेयर हैं? 7। उसके बाद इनकी सीक्वेंस पता होनी चाहिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चन सीक्वेंस से पूछा जाता है। फिफ्थ लेयर कौन सी होती है, सेवन्थ लेयर कौन सी होती है, थर्ड लेयर कौन सी होती है। तो सबसे पहला question number of layers in OSI model. उसके बाद सीक्वेंस ऑफ लेयर्स, तो सीक्वेंस पता है, physical, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer and then application layer. अब इसकी नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है यहाँ से इनकी वर्किंग पे कि किस लेयर की क्या वर्किंग होती है। तो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। Physical layer, transmit raw bit stream over physical medium. यहाँ पे ट्रांसमिशन होता है बिट स्ट्रीम में। किस स्ट्रीम में? बिट्स की फॉर्म में डाटा ट्रांसफर होता है फिजिकल मीडियम पे, ठीक है। तो फिजिकल लेयर के लिए बस इतना ही इंपॉर्टेंट है कि बिट स्ट्रीम में हमारा डाटा ट्रांसमिट होता है। देन नेक्स्ट है data link layer, define the format of data in network. यहाँ पे डाटा का फॉर्मेट डिफाइन किया जाता है, मीन्स यहाँ पे होती है फ्रेमिंग। क्या होती है? फ्रेमिंग। नेक्स्ट अगर हम बात करें नेटवर्क लेयर की, तो decide which physical path the data will take. यहाँ पे फिजिकल पाथ डिसाइड किया जाता है, डाटा कहाँ पे जाना है, किस फिजिकल पाथ में जाना है। तो यहाँ पे बेसिकली बात आती है नेटवर्किंग की। उसके बाद अगर हम बात करें ट्रांसमिट डाटा, ट्रांसपोर्ट लेयर की, transmit data using transmission protocol including TCP UDP. यहाँ पे डाटा ट्रांसमिट किया जाता है ट्रांसमिशन प्रोटोकॉल्स के थ्रू। कौन कौन से प्रोटोकॉल हैं? टीसीपी, यूडीपी, ठीक है। देन नेक्स्ट अगर हम बात करें session layer, maintain connection and responsible for controlling ports and session. यहाँ पे कनेक्शन मेंटेन किया जाता है और ये रिस्पॉन्सिबल रहता है कंट्रोलिंग पोर्ट्स के लिए और सेशन के लिए। तो मेन बेसिक इसका वर्किंग क्या है? कनेक्शन के लिए, कनेक्शन को मेंटेन रखती है सेशन लेयर। नेक्स्ट अगर हम बात करें प्रेजेंटेशन लेयर की, तो इसका बेसिक मेन वर्जन हो, मेन वर्क होता है एनक्रिप्शन के लिए, डिक्रिप्शन के लिए। Ensure that data in is a usable format and is where data encryption occur. यहाँ पे एन्क्रिप्शन को देखा जाता है। नेक्स्ट और लास्ट लेयर की अगर हम बात करें application layer, human computer interaction layer. यहाँ पे ह्यूमन का इंटरेक्शन होता है इस लेयर पे, where application can access the network services, जहाँ पे एप्लीकेशन के नेटवर्क सर्विसेज को एक्सेस किया जा सकता है।
तो ये बेसिकली सेवन लेयर्स थी, physical, data link, network, transport, session, presentation, application. Physical layer पे बिट्स के फॉर्म में, नेटवर्क पे फ्रेम्स के फॉर्म में, और नेटवर्क डेटा लिंक पे फ्रेम्स के फॉर्मेट में, नेटवर्क लेयर पे फिजिकल पाथ देखा जाता है, ट्रांसपोर्ट लेयर पे डाटा ट्रांसमिट किया जाता है with the help of TCP and UDP protocol, user datagram protocol, transmission control protocol. Session layer पे कनेक्शन स्टैब्लिश किया जाता है, स्टैब्लिशमेंट ऑफ कनेक्शन और कंट्रोलिंग पोर्ट्स देखा जाता है। प्रेजेंटेशन की अगर हम बात करें तो एनक्रिप्शन, डिक्रिप्शन या फिर कंप्रेशन, डीकम्प्रेशन। एप्लीकेशन लेयर की अगर हम बात करें तो ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन लेयर है और यहाँ पे नेटवर्क सर्विसेज को एक्सेस करने के लिए एप्लीकेशंस को देखा जाता है। तो ये था ओएसआई मॉडल। नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है फोर्थ क्वेश्चन, प्रोटोकॉल। कौन सी लेयर पे कौन से प्रोटोकॉल लाई करते हैं? तो एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है। First physical layer, physical layer Ethernet, USB, Bluetooth, I triple E eight zero two point one one means wireless, data link layer, PPP, ATM, Ethernet, PPP point to point, network layer IP, ARP, ICMP, IPsec, transport layer TCP, UDP, session layer net BIOS, PPTP, presentation layer SSL, TLS, application layer HTTP, FTP, DNS, SMTP, telnet. जो इम्पोर्टेंट प्रोटोकॉल हैं जहां से एग्जाम में पूछा जाता है, या तो पूछेगा एप्लीकेशन लेयर से कि एप्लीकेशन लेयर पे कौन सा प्रोटोकॉल होता है, या फिर पूछेगा ट्रांसपोर्ट लेयर पे कौन सा होता है, या फिर नेटवर्क लेयर पे। ये तीन लेयर्स हैं जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं जहां से प्रोटोकॉल्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। मे बी चांसेस हो सकते हैं डाटा लिंक लेयर या फिर फिजिकल लेयर से भी पूछा जाए, ठीक है। सेशन लेयर या प्रेजेंटेशन लेयर से इतना क्वेश्चंस नहीं पूछा जाता। क्यों? क्योंकि जो हमारा टीसीपी आईपी, टीसीपी आईपी मॉडल जो है उसके अंदर एप्लीकेशन, प्रेजेंटेशन, सेशन, इन तीनों लेयर्स का एक ही लेयर होती है। वहां पे कितनी लेयर होती हैं? सबसे पहली ऊपर वाली होती है एप्लीकेशन, एप्लीकेशन लेयर, देन उसके बाद होती है transport layer, and then next होती है नेटवर्क लेयर या फिर IP layer, then next data link layer and last one is physical layer. तो ये टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल की लेयर्स होती हैं, इसीलिए इन्हीं एप्लीकेशन, इन्हीं लेयर्स के प्रोटोकॉल्स को पूछा जाता है किस लेयर पे कौन सा प्रोटोकॉल लाई करता है। आई होप ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हार्डवेयर कौन-कौन से यूज होते हैं नेटवर्किंग में, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, एक क्वेश्चन यहाँ से पक्का मिलेगा। ये तो प्रोटोकॉल्स गिवन है यहाँ पे। हार्डवेयर पूछा जाता है गेटवे किस लेयर पे होता है, तो गेटवे हमारा होता है ट्रांसपोर्ट लेयर पे, गेटवे।
गेटवे कहाँ पे होता है? ट्रांसपोर्ट लेयर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है राउटर से। राउटर किस लेयर पे होता है? नेटवर्क लेयर पे। और स्विच की अगर हम बात करें तो वो होता है डेटा लिंक लेयर पे। एक क्वेश्चन आपको मिलेगा हब या रिपीटर से, तो हब और रिपीटर किस लेयर पे होते हैं? फिजिकल लेयर को ऑपरेट करते हैं। हब और रिपीटर कहाँ पे होते हैं? फिजिकल लेयर पे, ठीक है। हब, रिपीटर, नेटवर्क कार्ड या फिर केबल, ये सब कहाँ पे हैं? फिजिकल लेयर पे। D L, D S L, Ethernet, T one, ये सब क्या है? फिजिकल लेयर पे ऑपरेट होते हैं। डेटा लिंक पे टोकन रिंग, स्विचिंग, ये कहाँ पे होंगे? डेटा लिंक लेयर पे। और अगर राउटर की बात करें तो नेटवर्क लेयर पे, और अगर गेटवे की बात करें तो ट्रांसपोर्ट लेयर पे। आई होप हार्डवेयर, हार्डवेयर की भी नॉलेज हो गई होगी कि किस लेयर पे कौन-कौन से हार्डवेयर यूज होते हैं। उसके बाद बात आती है क्लास रेंज की, कि कौन सी क्लास की कहाँ से कहाँ तक की रेंज होती है नेटवर्किंग में। तो यहाँ पे टोटल फाइव क्लासेस होती हैं, class A, class B, class C, class D और क्लास ई। ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता कि इन क्लासेस को कहाँ से स्टार्ट किया जाता है, फर्स्ट बिट क्या होती है, बाकी आप देख सकते हैं फर्स्ट बिट क्लास ए के लिए होती है zero, then one zero, then one one zero, then one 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 zero and then one one one, ठीक है। तो ये हमारी लेफ्ट मोस्ट बिट्स होती हैं जो टोटल थर्टी टू बिट्स हैं। ये हमने आइडेंटिफाई किया है, अ, थर्टी टू बिट एड्रेस को, I P V four thirty two bit address. जो क्लासेस की रेंज होती है, क्लास ए की रेंज होती है zero to one twenty seven, one twenty eight to one ninety one and then one ninety two to two twenty three and then two twenty four to two thirty nine and last one is two forty two to fifty five. यहाँ तक की रेंज होती है। इन रेंज के अकॉर्डिंग ये इनका स्टार्टिंग आईपी एड्रेस होगा और ये लास्ट आईपी एड्रेस होगा, ठीक है। तो फ-, जो क्लास ए है वो कहाँ से स्टार्ट होती है? जीरो से, तो उसका फर्स्ट आईपी एड्रेस क्या होगा? जीरो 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 जीरो, ये डॉटेड डेसिमल नोटेशन है। और लास्ट आईपी एड्रेस क्या होगा? One twenty seven, two fifty five, two fifty five, two fifty five, ठीक है। क्लास बी की अगर हम बात करें तो one twenty eight, zero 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 से one ninety one, two fifty five, two fifty five, two fifty five. Class C की अगर बात करें one ninety two, zero zero zero, two twenty three, two fifty five, two fifty five, two fifty five. Next class D की अगर बात करें two twenty four, zero zero zero, two thirty nine, two fifty five, two fifty five, two fifty five. Next और लास्ट क्लास की अगर बात करें क्लास ई तो two forty two zero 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 to two fifty five, two fifty five, two fifty five. Class E को यूज किया जाता है फॉर फ्यूचर पर्पस।
फ्यूचर पर्पस। और क्लास डी को मल्टीकास्टिंग के लिए यूज़ किया जाता है। ये इनकी कुछ एडवांटेज है कि इन क्लासेस को कहाँ पे डिफाइन किया जाता है। क्लास से बेसिकली जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा वो कुछ इस फॉर्म में होगा, लाइक 123, 255, 255, 255 देगा और पूछेगा ये किस क्लास से बिलोंग करता है। तो ये किस क्लास से बिलोंग करता है, जिस भी क्लास की रेंज में होगा। 0 टू 127 मीन्स क्लास ए का आईपी एड्रेस है ये, ठीक है। इस टाइप से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आई होप सारे के सारे एमसीक्यूज क्लियर हो गए होंगे, जो भी हमने कंसेप्ट्स डिस्कस किए हैं वो भी क्लियर हो गए होंगे। अगर कहीं पे भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much and all the very best for your future. और अभी लास्ट के टाइम पे आप जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके उतना पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो। ओके, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं किसी न्यू टॉपिक के साथ।